Hi everyone, welcome back to your channel Dauntless Study Hub, and in this video we are going to discuss my questions and your mistake. बहुत सारी गर्ल्स को वॉइस में डिफरेंस नज़र आ रहा होगा। एक्चुअली बहुत सारी गर्ल्स को नहीं, जो भी इस चैनल को वॉच करता है सबको वॉइस में डिफरेंस नज़र आ रहा होगा, बिकॉज जितना जितना भी कंटेंट अभी तक इस यूट्यूब चैनल में आया है उसमें कंटेंट तो मेरा होता था, लेकिन जो वॉइस थी वो मेरी बहन की होती थी। बट now I thought कि जब इस चैनल को टेलीग्राम में मेरी वजह से जानते हैं तो I should continue with my voice. So without wasting your time let's start the video. तो जो हमारा फर्स्ट क्वेश्चन है वो है, वो था myself Monica from Uttarakhand. तो जो ऑप्शन था वो था sentence is correct, sentence is not correct. इस वीडियो में जितने भी क्वेश्चन हम डिस्कस करेंगे वो ऑलरेडी ग्रुप में क्विज के फॉर्म में डिस्कस हो चुके हैं। तो जो हमारा फर्स्ट क्वेश्चन है उसमें स्टेटमेंट था myself Monica from Uttarakhand. तो इसमें आपको ये बताना था कि सेंटेंस करेक्ट है या नहीं। तो बहुत सारी गर्ल्स ने सेंटेंस इज करेक्ट ऑप्शन को राइट किया है, जबकि ये सेंटेंस हो ही नहीं सकता करेक्ट, क्योंकि रूल के अकॉर्डिंग कोई भी सेंटेंस रिफ्लेक्सिव प्रोनाउन से शुरू हो ही नहीं सकता। तो हमारा जो सेकंड क्वेश्चन था वो था dash of his eight sons looked after him. ठीक है, तो जो ऑप्शन था वो था नाइदर, नन, नाइदर और none both can be use. Sixty percent girls ने तो चलो सही लिखा, लाइक सही टिक किया, लेकिन जो फोर्टी परसेंट गर्ल्स है उन्होंने ये क्वेश्चन भी गलत कर दिया। क्यों भाई, रूल्स नहीं पढ़े क्या? जो नाइदर होता है वो हम तब यूज़ करते हैं जब हमें दो चीज़ों में से एक सेलेक्ट करना होता है। फॉर एग्जांपल, अगर दो चॉकलेट रखी है और किसी ने पूछा कि तुम्हें कौन सी चॉकलेट पसंद है और हमने कहा कि दोनों में से नहीं पसंद हमें कोई भी, ठीक है, तो वहाँ पे क्या यूज़ होगा, नाइदर यूज़ होगा। और अगर हम वही चॉकलेट का एग्जांपल लें और वहाँ पे चार चॉकलेट रख दें, ठीक है, तो अगर हमें किसी ने पूछा कि तुम्हें कौन सी चॉकलेट पसंद है और हमने कहा हमें चारों में से कोई भी पसंद नहीं है, ठीक है, तो वहाँ पे क्या, क्या आएगा, नन आएगा, ठीक है। तो यहाँ पे क्या है, dash of his eight sons looked after him, ठीक है, तो दो से ज़्यादा है ना सन्स, तो इसलिए यहाँ पे नन हो जाएगा, none of his eight sons looked after him, ठीक है, क्योंकि एट जो होता है वो दो से तो ज़्यादा ही होता है ना ऑब्वियसली। अब ये मत बोल देना कि मैंने चीज़ें बोली और पर्सन नहीं बोला। चीज़ें एंड पर्सन किसी के भी बीच अगर सिलेक्शन करना हो, अगर दो में करना हो तो नाइदर होगा और अगर दो से ज़्यादा में करना हो तो नन होगा। So our next question is your book is better than Option are my, myself और माइन। तो माइन सही होगा और ये क्वेश्चन बहुत सारी गर्ल्स ने भी सही करा है तो उसको हम डिस्कस नहीं करेंगे। लेकिन यहाँ पे माइन क्यों हुआ, अगर अभी कंफ्यूजन है तो आप प्लीज़ कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं, मैं वहाँ पे रिप्लाई कर दूँगी। So let's move to our next question. After the farewell the students of class twelfth bade dash. तो ऑप्शन में था वन अनदर, वन अदर और ईच अदर। इस क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा वन अनदर। ईच अदर इसलिए नहीं हुआ क्योंकि ईच अदर वहाँ यूज़ होता है जब हमें म्यूचुअल रिलेशनशिप दो पर्सन या दो थिंग्स के बीच में बतानी हो, ठीक है। For example they love each other और they are made for each other, ठीक है। अब वन अनदर वहाँ यूज़ होता है जहाँ पे हम म्यूचुअल रिलेशनशिप दो पर्सन से ज़्यादा या फिर दो थिंग से ज़्यादा के बीच में बताते हैं, ठीक है। अब यहाँ क्वेश्चन है after the farewell of students of class twelfth bade one another, क्योंकि जब भी फेयरवेल होता है, ठीक है, हम क्या करते हैं, पूरी क्लास को जाके ग्रीट करते हैं, ठीक है, पू-, पूरी क्लास को जाके, अ, फ्यूचर के लिए ऑल the best वगैरह विश करते हैं, ठीक है। ऐसा तो होता नहीं है ना कि मैं जाऊँ और पूरी क्लास में से सिर्फ किसी एक अपनी फ्रेंड को जाके, अ, ऑल the best या फिर, अ, ग्रीट वगैरह करूँ, ठीक है। हम क्या करते हैं, पूरी क्लास एक दूसरे को क्या करती है, ग्रीट करती है, ठीक है। तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, वन अनदर यूज़ होगा। तो जो नेक्स्ट क्वेश्चन है, भले ही ऐसे क्वेश्चन MNS में नहीं आते हैं, पर फिर भी अगर तुम लाइक grammar पढ़ रहे हो तो तुम्हें इतनी बेसिक, अ, चीज़ें आनी चाहिए। तो इसमें हमें करेक्ट ऑर्डर फाइंड आउट करना था। तो फर्स्ट ऑप्शन था we you and they should now get down to work. Second option था you we and they should now get down to work. And third option था they you and we should now get down to work, ठीक है। तो जो इसमें वी यू एंड दे है, ये क्या है, प्लूरल प्रोनाउन है। मैं इसमें इतना फोकस इसलिए कर रही हूँ क्योंकि जो प्लूरल प्रोनाउन होता है उसका ऑर्डर अलग होता है और जो सिंगुलर प्रोनाउन होता है उसका ऑर्डर अलग होता है, ठीक है। तो प्लूरल प्रोनाउन का ऑर्डर होता है वन, टू और थ्री, ठीक है। वन का मतलब होता है फर्स्ट पर्सन, टू का मतलब होता है सेकेंड पर्सन एंड थ्री का मतलब होता है थर्ड पर्सन। यहाँ पे आपको ये टेबल दिख रही होगी, तो ये वाली जो टेबल है, ठीक है, ये सिंगुलर के लिए है और ये वाली जो टेबल है ये क्या है, प्लूरल के लिए है, ठीक है। तो अभी मैं आपको बताऊंगी फर्स्ट पर्सन क्या होता है, सेकंड पर्सन क्या होता है और थर्ड पर्सन क्या होता है। तो जब भी हमें सिंगुलर चीज़ें दी होंगी तो आई जो है हमेशा फर्स्ट पर्सन के प्लेस पे आएगा, यू जो है वो सेकेंड पर्सन के प्लेस पे आएगा, शी, ही और इट में से कोई भी होगा तो वो थर्ड पर्सन की तरह एक्ट करेगा। ये किसमें था? सिंगुलर में था, ठीक है। वहीं अगर प्लूरल चीज़ें दी होंगी, जैसे आ, मैंने बताया है वी यू दे क्या होता है, ये प्लूरल चीज़ें होंगी, तो वी जो है वो फर्स्ट पर्सन की तरह काम करेगा, यू जो है वो सेकंड पर्सन की तरह काम करेगा और जो दे है वो थर्ड पर्सन की तरह काम करेगा, ठीक है। और ये जो सारी चीज़ें हैं ये मैं कहाँ के लिए बोल रही हूँ, सब्जेक्ट के लिए बोल रही हूँ, ठीक है। और सब्जेक्ट क्या होता है, कोई भी सेंटेंस जो होता है वो सब्जेक्ट से शुरू होता है, ठीक है, ये पता ही होना चाहिए, ठीक है। तो मैं सब्जेक्ट की प्लेस पे बता रही हूँ, ऑब्जेक्ट का दूसरा ही रूल होता है, ठीक है। उसकी आपको टेबल लाइक मैं फिर से भेज दूंगी ग्रुप में, ठीक है, तो वो पढ़ना पड़ेगा आपको, ठीक है। तो क्वेश्चन जो था वहाँ पे वन टू और थ्री का रूल लग रहा था, ठीक है, वन टू और थ्री का रूल लग रहा था। इसका मतलब क्या आएगा, पहले वी आएगा, फिर यू आएगा, फिर क्या आएगा, दे आएगा। यहाँ पे मैंने बता दिया कि वी you and they क्या आ जाएगा, वो परफेक्ट ऑर्डर होगा, तो इसलिए ऑप्शन ए जो है होता है वो करेक्ट हो जाएगा। तो जो हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है उसमें हमें बताना है कौन सा सेंटेंस रॉन्ग है। तो जो फर्स्ट सेंटेंस है वो रॉन्ग है। अब हम उसका रीज़न देखेंगे कि वो सेंटेंस रॉन्ग क्यों हुआ। जब हम सेंटेंस पढ़ते हैं, he is the most cleverest of all the officers, मतलब कि जितने भी ऑफिसर्स प्रेजेंट थे उसमें सबसे क्लेवर कौन है, ये है, ठीक है। तो रूल के अकॉर्डिंग जब भी कोई सेंटेंस एक लिखा रहता है और वहाँ पे दो कंपैरेटिव या फिर दो सुपरलेटिव डिग्री एक साथ नहीं आ सकती है, ठीक है। तो जब हम इन सेंटेंस को देखते हैं तो यहाँ पे जो ये मोस्ट है, ठीक है, और जो ये क्लेवरेस्ट है, ये क्या है, दोनों क्या है, सुपरलेटिव डिग्री है। मोस्ट भी एक क्या है, सुपरलेटिव डिग्री है, और क्लेवरेस्ट भी क्या है, एक सुपरलेटिव डिग्री है। तो अभी हमने रूल देखा था कि दो कंपैरेटिव या फिर दो सुपरलेटिव डिग्री एक सेंटेंस में नहीं आ सकती है। जो एडजेक्टिव होता है वो हमेशा तीन डिग्री में होता है, ठीक है। फर्स्ट होता है पॉजिटिव डिग्री, सेकेंड होता है कंपैरेटिव डिग्री, और जो थर्ड होता है वो होता है सुपरलेटिव डिग्री, ठीक है। तो जो क्लेवर है उसका जो कंपैरेटिव डिग्री है वो क्या हो जाएगा, क्लेवरर या फिर मोर क्लेवर, ठीक है। और जो सुपरलेटिव डिग्री है वो हो जाएगा क्लेवरेस्ट या फिर मोस्ट क्लेवर, ठीक है। तो यहाँ पे मोस्ट नहीं आएगा, इसका राइट सेंटेंस हो जाएगा he is the cleverest of all the officers. और एक और चीज़, कंपैरेटिव डिग्री हम तब यूज़ करते हैं जब हम कंपैरिजन दो लोगों के बीच करते हैं, और सुपरलेटिव डिग्री हम तब यूज़ करते हैं जब कंपैरिजन हम दो से ज़्यादा लोगों के बीच करते हैं। तो अब हमने फर्स्ट ऑप्शन तो देख लिया कि क्यों रॉन्ग है, अब हम देखेंगे कि जो डी ऑप्शन है वो क्यों रॉन्ग है, ठीक है। This is more better than that, ठीक है। तो इसमें भी फर्स्ट वाला ही रूल लगेगा और राइट सेंटेंस हो जाएगा this is better than that.
तो इस तरीके से ऑप्शन ए और ऑप्शन डी जो होता है वो गलत हो जाता है and option B and option C जो होता है वो सही हो जाता है। सेम रूल इनमें भी लगेगा, मतलब ऑप्शन तो वही है, बस मैंने एक गलत लिख के दिया था और एक सही लिख के दिया था। जैसे कि this is more better than that नहीं होगा, this is better than that होगा। और इसमें क्या है, he is the most cleverest of all the officer नहीं होगा, he is the cleverest of all officer होगा, ठीक है। तो जो हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है वो है द ऑनेस्ट डैश रिवॉर्डेड, ठीक है। तो इसमें मैक्सिमम गर्ल्स ने इज़ किया था, जबकि ये गलत है, आर आएगा। क्यों आएगा? क्योंकि जो ऑनेस्ट है वो क्या है, एक एडजेक्टिव है, ठीक है। एडजेक्टिव के आगे जब भी द लग जाता है, ठीक है, एडजेक्टिव के आगे जब भी द लग जाता है तो जो एडजेक्टिव होता है वो क्या होता है, वो मतलब प्लूरल कॉमन नाउन बन जाता है, ठीक है। जब भी एडजेक्टिव के आगे द लगेगा तो जो एडजेक्टिव होगा वो प्लूरल कॉमन नाउन बन जाएगा, ठीक है। और प्लूरल कॉमन नाउन के साथ जो वर्ब होती है वो हमेशा क्या लगती है, वो हमेशा प्लूरल वर्ब लगती है। Our next question is find wrong one, ठीक है। तो 47% गर्ल्स ने ठीक किया आंसर। इसमें देखो रॉन्ग वन ढूंढना है, ठीक है, राइट वन नहीं। तो रॉन्ग ये हो जाता है फर्स्ट वाला, she is junior than me गलत होता है, she is junior to me सही होता है। जब भी कोई एडजेक्टिव के, अ, लाइक पीछे आई ओ आर लगता है, जैसे junior, anterior, posterior, superior, inferior, ठीक है, तो इसमें जो एडजेक्टिव है वो किससे एंड हो रहा है, आई ओ आर से, ठीक है। तो इसके बाद क्या लग जाता है, टू लग जाता है, दैन नहीं लगता। इसलिए she is junior to me सही होगा और she is junior than me गलत होगा। और यहाँ पे भी सुपीरियर है तो he is superior to me सही होगा, ठीक है, he is superior than me गलत होगा। Next question is find the correct one. तो इसमें डी ऑप्शन सही है। अ, पिछला जो क्वेश्चन था उसमें मैंने एक टेबल बताया था जिसमें मैंने बताया था कि जो सिंगुलर होगा उसके लिए, अ, लाइक कौन सा ऑर्डर होगा, फर्स्ट पर्सन कौन सा होगा, सेकंड कौन सा होगा, थर्ड कौन सा होगा, ठीक है। ऐसे ही मैंने प्लूरल के लिए भी बताया था। प्लूरल के लिए मैंने बोला था वन टू थ्री का रूल लगेगा, है ना। ऐसे ही जब सिंगुलर सब्जेक्ट दे रखा हो तो उसमें भी दो केस होते हैं, ठीक है। अगर कोई चीज़ अच्छी हो रही हो, ठीक है, कोई सेंटेंस जो हमें दिया है क्वेश्चन में वो पॉजिटिव हो, तो रूल लगता है टू, थ्री और वन का, ठीक है। सेकंड पर्सन पहले आएगा, थर्ड पर्सन नेक्स्ट आएगा और फर्स्ट पर्सन सबसे लास्ट में आएगा। वहीं अगर कोई मिस्टेक हो रही हो, ठीक है, या फिर सेंटेंस नेगेटिव हो बहुत ज़्यादा, ठीक है, या फिर कोई मिस्टेक हो रही हो या फिर सेंटेंस नेगेटिव हो, तो वहाँ पे क्या रूल लगता है, वन, टू और थ्री का, ठीक है। तो यहाँ पे क्या हो रही है, मिस्टेक हो रही है कोई, ठीक है, तो फर्स्ट पर्सन पहले आएगा, that means I, फिर आएगा second person that means you, and फिर आएगा third person that means he. Our next question is find wrong sentence. तो इसमें तीन ऑप्शन दिए गए थे जिसमें से सी इसका करेक्ट आंसर था और ये भी क्वेश्चन सबने गलत किया कुछ गर्ल्स को छोड़ के। तो क्वेश्चन क्या है, the jury has given their verdict, ठीक है। तो ये रॉन्ग हो जाता है सेंटेंस क्योंकि यहाँ पे there use नहीं होगा। और क्यों नहीं होगा, जो जूरी है यहाँ पे एक कलेक्टिव नाउन है। अब कलेक्टिव नाउन क्या होती है, जब भी हम कोई पर्सन का कलेक्शन या फिर थिंग्स का कलेक्शन लेते हैं तो उसको हम क्या बोलते हैं, कलेक्टिव नाउन बोलते हैं। जैसे कि कमेटी हो गया, आर्मी हो गया, जूरी हो गया, ये सारे क्या हैं, कलेक्शन है पर्सन का, ठीक है। तो इसको क्या बोलेंगे, कलेक्टिव नाउन बोलेंगे। अब यहाँ पे जूरी क्या है, एक कलेक्टिव नाउन है, ठीक है। कलेक्टिव नाउन जब भी एक ग्रुप की तरह डिनोट होता है तो वो अपने साथ क्या करता है, सिंगुलर प्रोनाउन ले, लेता है और एडजेक्टिव क्या लेता है, it, its, it, its and itself, ठीक है। तो अब यहाँ पे क्या है, जूरी एक कलेक्टिव नाउन है तो ये अपने साथ एडजेक्टिव क्या लेगी, इट्स लेगी, ठीक है। तो यहाँ पे देयर नहीं आएगा, इसलिए जो सी ऑप्शन है वो क्या हो जाता है, रॉन्ग सेंटेंस हो जाता है। और वहीं जो बी ऑप्शन है वहाँ पे इट्स दे रखा है तो ये सही सेंटेंस हो जाता है, ठीक है। अब जो फर्स्ट ऑप्शन है वो बिल्कुल सही है, the team are divided in their opinion. Team क्या है, फिर से एक कलेक्टिव नाउन है, ठीक है। तो कलेक्टिव नाउन जब भी एक टीम की तरह काम करे, ठीक है, अगर वो एक टीम की तरह काम कर रही है तो उसके साथ क्या हो जाएगा, सिंगुलर प्रोनाउन और एडजेक्टिव कैसे लगेगा, it, it's और इटसेल्फ। वहीं अगर टीम में हर बंदा क्या है, एक अलग सोच का है, या फिर वो टीम में क्या है, डिवीजन शो हो रहा है, ठीक है, एक नहीं है वो टीम, एक होकर भी मीन्स उनमें डिवीजन शो हो रहा है, तो वहाँ पे क्या हो जाएगा, प्लूरल प्रोनाउन यूज होगा और प्लूरल एडजेक्टिव यूज होगा। I hope आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी। तीन चार क्वेश्चन और बचे हुए थे बट ये वीडियो कुछ ज़्यादा ही लंबी बन रही थी। I thought to make part two of this video. अगर आपको कोई भी सजेशन देना हो आप कमेंट कर सकते हैं, कोई भी रूल्स में दिक्कत हो वो भी आप कमेंट कर सकते हैं। Please guys like, share and subscribe to our channel and do share guys. Thank you so much.